दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Commodity Market में ट्रेडिंग कैसे करते हैं और Commodity Market से सोना कैसे खरीदते हैं। दोस्तों, लोग इक्विटी मार्केट के बाद Commodity Market में पैसा लगाना ज़्यादा पसंद करते हैं। Share market के बाहर देखा जाए तो सबसे बड़ा मार्केट Commodity Market है। Commodity Market में निवेश करके लोग बहुत सारा पैसा कमाते हैं। Commodity Market में लोग सिर्फ निवेश ही नहीं करते, यहाँ पर लोग ट्रेडिंग भी करते हैं। Commodity Market में ट्रेडिंग करने से पहले आपको Commodity Market के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि यह मार्केट भी जोखिम से भरी हुई है, मतलब यहाँ भी बहुत सारा रिस्क होता है। अगर आप Commodity Market की अच्छी जानकारी नहीं रखते तो आपको इसमें नुकसान ही नुकसान होगा। चलिए अब आपको मैं बताता हूँ कि Commodity Market क्या होती है। दोस्तों, share market की तरह ही Commodity Market एक ऐसा मार्केट है जहां पर आप वस्तुओं के शेयर पर पैसा निवेश करते हैं, वस्तु मतलब प्रोडक्ट, और ट्रेडिंग करते हैं। यहां पर भी आप share market की तरह ट्रेडिंग करके बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं। जिस तरह share market में इक्विटी शेयर पर निवेश किया जाता है, ठीक उसी तरह Commodity Market में भी आप वस्तुओं आप वस्तुओं की ट्रेडिंग करते हैं। Commodity Market के बारे में जानने के बाद अब बारी आती है एमसीएक्स के बारे में जानने की, क्योंकि एमसीएक्स Commodity Market का एक बहुत ही अहम हिस्सा है। चलिए अब आपको मैं बता देता हूं कि एमसीएक्स क्या होता है। दोस्तों, जिस तरह इक्विटी मार्केट के लिए नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एनएसई और मुंबई स्टॉक और मुंबई स्टॉक एक्सचेंज बीएसई है, ठीक उसी तरह Commodity Market के लिए एमसीएक्स मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज है, जिसे हम एमसीएक्स कहते हैं। Commodity Market में होने वाले शेयर के उतार चढ़ाव को हम एमसीएक्स पर ही देख सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि Commodity Market में ट्रेडिंग कैसे करते हैं। दोस्तों, Commodity Market में ट्रेडिंग करने के लिए आपके पास में एक ट्रेडिंग अकाउंट होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपके पास ट्रेडिंग अकाउंट नहीं है तो आप Commodity Market में ट्रेडिंग नहीं कर सकते। तो सबसे पहले आपको ट्रेडिंग अकाउंट के बारे में जानना होगा और आपके पास एक ट्रेडिंग अकाउंट भी होना चाहिए। मतलब ट्रेडिंग अकाउंट के बारे में जानने के लिए एक ट्रेडिंग अकाउंट होना ज़रूरी है ताकि आप उस पर प्रैक्टिस कर सको। दोस्तों, इसके अलावा आप ध्यान रखना, आप जिस भी ब्रोकर के पास अपना ट्रेडिंग अकाउंट खुलवाते हैं वहां पर ब्रोकर एमसीएक्स और एनसीडीएक्स एक्सचेंज का एक सदस्य हो, ताकि आप उसके ट्रेडिंग अकाउंट से Commodity Market में भी ट्रेनिंग कर सकें, ट्रेडिंग कर सकें। अब मैं आपको बताता हूं कि Commodity Market में ट्रेडिंग कैसे करते हैं। दोस्तों, Commodity Market में आपको ट्रेडिंग करने के लिए सबसे पहले चुनना होगा कि आप किस पर ट्रेडिंग करना चाहते हैं, क्योंकि Commodity Market में ट्रेडिंग करने के अलग-अलग तरीके हैं। जैसे कि अगर आप Commodity Market के अंदर अगर आप सोना चांदी पर ट्रेडिंग करते हैं तो उसके लिए आपको बेस मेटल्स पर ट्रेडिंग करना होगा। ठीक इसी तरह बुलियंस, आर्गो, कमोडिटी, एनर्जी पर भी आप अपनी सुविधा अनुसार ट्रेडिंग कर सकते हैं। आपको बस ट्रेडिंग करते समय कुछ बातों का हमेशा ध्यान रखना है कि आप अपनी ट्रेडिंग में स्टॉप लॉस और टारगेट ज़रूर लगाएं ताकि आपको कोई नुकसान ना हो और आपको मुनाफा ही मुनाफा हो। दोस्तों, स्टॉप लॉस इसीलिए लगाया जाता है, अगर आपका शेयर नीचे गिरता है तो आप पहले ही स्टॉप लॉस लगा के रखिए कि इससे ज़्यादा अगर नीचे गिरे तो वो ऑटोमेटिकली बिक जाए ताकि आपको ज़्यादा नुकसान ना हो। तो अब आपको मैंने बता दिया है कि Commodity Market में ट्रेडिंग कैसे करते हैं और Commodity Market से सोना कैसे खरीदते हैं। तो दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। कमेंट करके जो पूछना है आप मुझसे पूछ सकते हो, मैं आप मैं आपको अगले 24 घंटे में उसका रिप्लाई दे दूंगा। ऐसी stock market से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।